नमस्ते दोस्तों मेरा नाम प्यूज राय है आप पिछला एपिसोड देखा है इस सीरीज का तो ठीक है नहीं तो मैं नीजा लिंग दे दूँगा आपको उपर आई बटन में भी दिख जाएगा अंतर वीडियो के एंड में वीडियो बॉक्स जात नहीं एंड स्क्रीन में भ करेंगे तो आप को कई बाते समझ में आएंगी सीक्वेंस से कुछ खास लिना देना नहीं है आप कभी भी कोई भी वीडियो देख सके लें लेकिन हां मिस ना करें इसलिए आप देख लीजिए और शेर रुकिया करिए कि जो मार्केट में भरांतियां फैली है एक कहावत आ आप जियानेंगे नहीं आप कंफरंट नहीं करेंगा आप एकस्पोज नहीं करेंगे अबस हमे हमिला देंगे हम सही बात लिखा है तो में ही फॉलो करते हो सही बात लेकिन उसके आगे और पीछे की दो आयते नहीं बताएंगे बोलो तो मैं वहीं चुन चुन के लाया सूरा 5 की दो आयतने लेके आया हूं जिसमें साफ साफ इंस्रक्शन्स हैं यह पूरी इंस्रक्शन्स से लदी हुई है इसमें और कुछ नहीं है तो instructions हैं कि आपको कैसे non-wich खाना है किस जानवर को मारना है किस तरीके से मारना है क्या खाना है क्या नहीं खाना है आपकी screen पर देख रही हो कि मैं फिर से बता देता हूं जिसको Arabic आती है इंगलिश आती है तो पड़ सकता है जूम करके बढ़ सकता है आप अगर vertical phone करके देखन है तो horizontal कर लिजिए और clear देखका अच्छे से पड़ पाएंगे और जिते भी मुसल्मान भाई बेंद देखना मैं चाहता हूं आप comment करके अगर आपको लगता है कि आप इस चीज को भी justify कर सकते हैं तो comment बता देना है और इसके बाद भी अगर लगे कि islamic religion of peace हर जानवर को क तो सूरा फाइब की आयत नंबर तीन forbidden to you for food are Al, Mati, Maitah, the dead animals, cattle, bees not slaughtered, blood, the flesh of swine and that on which Allah's name has not been mentioned while slaughtering eachub ज्हें आही Isab, अपको मन आही है Allah का नाम जहां नहीं लिखा है, slaughtered करते हों अजय थो आए लोग किसी जानरों काटते हैं वापते हैं और Allah का नाम क्या है Allah's name साथ साथ लिखा है Allah का नाम क्या है भाई, मुझे बताना तो एक ही वर्ड बता है कि अल्ला बोलते हैं, अल्ला का भी नाम होता है कुछ, खेर, has not been mentioned while slaughtering, that which has been slaughtered as a sacrifice for others than Allah, or has been slaughtered for idols, idols के लिए या अल्ला के लाव किसी और के लिए अल्ला के लिए अल्ला के लिए अल्ला के लिए तो आप उन्हें नहीं खाएंगे, and that which has been killed by strangling or by a violent blow or by a headlong fall or by gobbling of horns and that which has been partly eaten by a wild animals, unless you are able to slaughter it before its death, and that is which is sacrificed, slaughtered on unnusub stone altars, यह सब क्रिटेरिया हैं कि इस क्रिटेरिया में अगर चीज़ें आ रही हैं तो आप को नहीं खाना हैं, Okay, forbidden also is to use arrows, seeking luck or decision, all that is fiscan disobedience of Allah and sin, this day those who disbelieve them, given up all hope of your religion, so fear them not, but fear me, जो मतलब आप यकीन नहीं करते हैं इसलाम पे आपके मजहब पे, तो अप उनसे मदरियें, आप मुझ से डरियें, मतलब आप अल्ला से डरियें, This day, I have perfected your religion for you, completed my favor upon you, and have chosen for you, Islam as your religion, अभी इनोंने बताया है, खाने के मामले वाली आयत में, कि मैंने perfect कर दिया इसलाम को, तुम्हारे लिए इसलाम को चुना है, और इसलाम के लिए तुम्हारे मजहब की तरह चुना है, But for him, who is forced by severe hunger, with no inclination to sin, such can eat these mentioned meats, then surely Allah is often forgiving most merciful, खाने की बाते बताके कि क्या-क्या नहीं खाना, इससे religion perfect हो जाता है, हो जाता होगा, अब चौती आयत पर आता है, तीसरी और चौती थी, They ask you, O Muhammad, what is lawful for them as food? तो ये कहना, मतलब पूछेंगे कि मुहम्हारे मताओ कि खाने के लिए क्या सही है, ये क्या lawful है, lawful to you are, all kinds of halal foods which Allah has made lawful, अब जितने भी halal हैं, जिसको आप गला काटके उसकी कतरा कतरा खून गिर जाए और तरणा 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 के मर जाए, वह जो halal है, उस चीच को आपके आपके लिए बना दिया है, lawful कर दिया है, आप उखा सकते हैं, meat of slaughtered, eatable animals, milk, product, fats, vegetables and fruits, ये सभी मैंशन हैं, and those beasts and birds of prey which you have trained as hounds, training and teaching them to catch in the manner as directed to you by Allah, so eat of what they catch for you, but pronounce the name of Allah over it and fear Allah, verily, Allah is swift in reckoning, so Allah jy जो हैं, उन्होंने अच्छे से guide किया हुए है, और पुर्रेशिपी तढ़या करके दी हुई है, क्या खाना है, क्या नी खाना है, सारे instructions है, क्या legal है, क्या illegal है, सरिया के साब से कह सकते हैं, hoped और मुहम venomत sah sourisip기가 स्लुक्षे हैं, अल्ला के रसूल यानि हम लोग में तो अलग कॉंसेट होता है बगवान के अवतार होते हैं वो खुद बगवान ही होते हैं अलग रूप में आते हैं तो अवतार होते हैं लेकिन अल्ला ने एक रसूल चुना इस केसमें रसूल कोई भी हो सकता था आते गए इनों के जो अलग-अलग फिरकें मानतेएं कि सिर्फ म AWS też और भी आगए आएंगे आएंगे तया मैं दोनम इसलिए में धूर आ जाएंगे इस में कभी और जाओंग्व और इनके मानता के बारे में इस पिरक नहीं होता है अपको पता और इस मजहाब में आपको आपकी किताब में गाइड किया जाता है कि कैसे कैसे जानुवर का गला काटना है हलाल करना है कैसे खाना है उसको लोग कहते हैं कि जब इंसान की development शुरू हुई थी ancient time में जब कुछ नहीं था जीरो से शुरू हो रहा है जब इंसान बंदर से human बन रहा था दिरे दिरे evolution हो रहा था तब उसने जानुवर खाना सुरू किया था लोग इस बात का तर्क देता है कि वही चीज तो है मैं यह कहता हूं तब वह जानुवर से मनुष्य बन रहा था उसकी आदतों में था यह करना उसके बास कोई चारा नहीं था वह जानुवर की मतलब उस species का हिस्सा था जब evolve हुआ उसने substitute चुने हम यह ना खा कि यह खाएंगे समझ रहे मैं comparison यह नहीं करना चाहता कि हिंदु माननेता में क्या है और इसलाम में क्या है जमीन आस्वान का परक है जैसे जमीन आस्वान एक डूसरे को बीटचे नहीं कर सकते उसी तरीके से इसलाम और हिंदू मजभव मजभ इसलाम हिंदु धर्व एक दूसरे की बराबरी नहीं कर सकते जरूरत भी नहीं जरूरत भी नहीं एक क्याना का डेट है तो जो चीज पैदा ही नहीं हुई उसके जाने की डेट निश्चीत होगी तो इसलिए में कंपैर्जन नहीं हो सकते लेकिन एक सवाल का जवाब जिसको देख के ऐसा रखता है उस वक्त समाज में बहुत कुछ पूरी दुनिया में बहुत कुछ खटित हो रहा था लेकिन अल्ला ने ये सोचा कि मुसल्मानों को ये गाइड करते है कि तुम्हें क्या खाना चाहिए कैसे खाना चाहिए अल्ला का नाम लिखा होना चाहिए खाने पर और मतलब शोचल वैल्यूज नहीं दी उस वक्त और मतलब ये ही क्या बता हूँ अगर समझ में आगे मैं क्या पूचना चाहता हूँ उसका जवाब देना अगले एपिसोड में फिर मिलते हैं आपको किसी टॉपिक पर डिस्केशन चाहिए तो करने बता सकते हैं यहां तक आगे तो लाइक शिर सब्सक्राब ये रूप करिए बाकि आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं अगर आप किसी तरीका कोई भी कॉंट्रिबूशन करना चाहते हैं फिर मिलते हैं अगली उडम जैन वंदे मातर